अब सस्वेत रहे हैं समाचार एजंसी अफ इंडिया का आडियो बुलेटिन स्वागत है प्रदेश इस्सडरी आडियो बुलेटिन में खबरें इस प्रकार हैं प्रमुक सचे उग्रह एसन मिश्रा ने कहा है कि नागरे को से उनोंने कहा है कि वे पूरी कंभीरता से जिस तरह की की गाइडलाइन राज सरकार दोरा जारी की गई है उसका पालन सुनिश्चित करें रेड जून के संबंद में जानकारी दी गई है कि इंदोर उजें जिलेक्या संपूर्ण छेतर रेड जून की श्रिणी में रखा गया इसके साथ ही बोपाल बोर्हानपुर जबलपुर खंडवा और देवास नगरपालिका सीमाओ के अधीन संमलित छेतर और मंदसोर नीमच धार एवं कुक्षी नगरपालिका की सीमाओ के अधीन संमलित छेतर रेड जून की श्रिणी में होंगे पूरे प्रदेश में यात्री बसों का संचालन प्रतिबंद रहेगा कि इंतुर राज सरकास द्वारा मजदूरों के परिवर्ण में लगाई गई यात्री बस प्रतिबंद से मुक्त रहेंगी फैक्टरी मजदूरों के पास फैक्टरी प्रबंदन द्वारा जारी किये जा सकेंगे रेड जून में संमलित इन नौर और जेन जिलों के शेहरी चेतर में बाजार एवं बाजार परिसर भी आगामी आदेश तक बंद रहेंगे किन्तु ब प्रतिबंद से मुक्त रहेंगे मजद प्रदेश सरकार के दोरा श्रमकों को तवफ़ा दिया गया है मुक्मंतरी शिवरास सिंग चौहान ने शुक्रवार को प्रदेश की हर पंचायत में श्रम सिद्धी अवियान की शुरुआत वीडियो कान्फरिंसिंग के माद्यम से की इस हवसर पर उन्होंने कुछ ग्राम पंचायतों के सचे उतथा मजदूरों से बात चीत कर श्रम सिद्धी अवियान की जानकारी दी और वहां चल रहे कारियों की जानकारी भी मुक्मंतरी ने प्रदेश के समस्त सर पंचोवम श्रमकों को संबोधित भी किया श्रम के अंतर्गस ग्रामीन छेतर के ऐसे मजदूर जिनके पास जाब कार्ट नहीं ने जाब कार्ड बना कर प्रतेक मजदूर को क्ाम दिलाया जाएगा मुक्मंतरी शिवराश सिंघ चोहान ने सर पंचों और श्रमकों से कहा कि उनके मन में सर पंचों सभी से मिलने की तड़प रहती है कोरोना के चलते वे प्रत्यक्ष रूप से सभी से नहीं मिल पा रहे हैं इसलिए वीडियो करम सेंसिंग के माध्यम से चर्चा कर रहे हैं श्रमिकों को लेकर एक सो उन्नाई स्ट्रीन शुकरवार तक मद्ध प्रदेश पहुंची इनमें लगबग पांच लाख एक श्रमिकों को लेकर शुकरवार तक एक सो उन्नाई स्ट्रीन आ चुकी हैं इनमें एक लाख श्यालिस हजार श्रमिक वापिस प्रदेश पहुंचे हैं यात्री बसों के जरिये तीन लाख बावन हजार श्रमिक लाए गए हैं इस तरह कुल पांच लाख एक हजार श्रमिक केश्री ने बताया कि मुक्य रूप से अभी तक महाराश से 34 गुजरास से 27 हर्याना से 15 तेलंगाना से 17 पंजाब से 6 करनाटक से 3 गोवा से 3 तमिलनाडू केरल राजस्तान और दिल्ली से 2 दो तसा जम्मू से एक ट्रेन वापस आ चुकी है शुकरवार तक मुक्य रूप से गुजरास से 2 लाख 2 हजार, राजस्तान से 1 लाख 12 हजार, महाराश से 1 लाख 15 हजार शम्मू क वापस लाए गए हैं मनसौर के जिला अस्पताल में पदस्त डॉक्टर प्रकाश कार पेंटर 40 दिनों की लंबी डूटी के बाद जब घर लोटे तो पतनी बच्चों सहित उनकी कालोनी की रहवासियों ने ठाली और ताली बजाकर उनका स्वागत किया यहां यह बात उलेक नहीं होगी कि डॉक्टर प्रकाश इंदरा गांधी जला चिकिस साला मनसौर में शिशी रोग विशेशक के पदपर पदस्तें वे बीते 13 अपरेल से इन दोर के सिनरजी अस्पताल में कोरोना योद्दा के रूप में अपनी सेवाएं दे आए हैं शुकरवार को रमजान महीने का आखरी शुकरवार रहा इसे अलविदा जुमा कहा जाता है इस दिन सामुविक नमाज की काफी अहमियत मानी जाती है हलाकि इस बार लागडाउन के चलते लोगों ने घरों से ही जुमे की नमाज अदा की राए सेन काजी टीकमगाड काजी नीमच काजी ने संयुक तुरूप से बयान जारी करते हुए कहा है कि इस बार इद का त्योहार सादगी से मनाया जाएगा उनों ने लोगों से जरूरत मंदों की मदद की अपील भी की है टिड्डी दल के हमले से मालवा अंचल में कई जिलों में फ़सल का नुकसान हुआ है प्रदेश में गरमी के तीवर तीखे दिख रहे हैं इस से तपन और लू जैसे हालात बन रहे हैं Рाज के अधिकांश जिलों में ब्रस्पतिवार और शुक्रवार को गरमी जैसे हालात नगर निगम आयुक्त रिशी गर्ग उजेन से मंत्रालाय में उपसचयों के रूप में पदस्त किये गए हैं। हर्याणा में फसे चौदा सो लोगों को विशेश रेल गाड़ी से सागर से शनीवार को सागर लाया गया। पन्ना जिलेव की शायबाग में शराव दुकान महला में शिफ्ट किये जाने का स्थानी लोगों के दौरा विरोद किया गया इसी के साथ सीवनी में एक शराव दुकान बारा पत्तर की शराव दुकान को स्थाना अंत्रित किये जाने का विरोद इस्थानी भाजपा विधाय एक दिनेश राय के दोरा लगातार किया जा रहा है गॉालियर में पिछले दुने हुए भीशन अगनी कांड में जान पर खेल कर एक बच्ची की जान बचाने वाले महेश कुमार बाथम का शनिवार को गॉालियर जला प्रशाशन दोरा सम्मान किया जाएगा शनिवार को शनिजेंती पूरे प्रदेश में परंपरागत उस्साह के साथ मनाई गई ये समाचार थे आडियो बुलेटिन शुक्रवार 22 मई 2020 का शनिवार 23 मई 2020 को एक बार फिर माडियो बुलेटिन लेकर हाजर होंगे तब तक के लिए जाज़त दीजे नमस्कार आज हम आपको बताते हैं समाचार एजिंसी आफ इंडिया की चैनल को आप सबस्क्राइब कैसे करेंगे सबसे पहले आप अपने मुबाइल पर प्राउजर को खुलिए या तो यूटूब को खुलिए यूटूब आपके पास होगा यूटूब पे आप उसके बाद सर्च बटन दवाईए सर्च में आप लिए ल आई एम टी वाई के एच ए आरी इस तरहे आप ये स्पेलिंग लिए इसके बाद ये खुला देखेगा आपको ये देखिए आप ये आपको खुला देख रहा है इसमें आप देखिए लाल रंग से सब्सक्राइब आपको जो दिख रहा है सामने दिख रहा है इसको आप दबाएंगे जैसे ही आप दबाते हैं इसके बाद इसका रंग लाल नही रह जाएगा इसके बाद इसके दाएं कोने की तरफ जाएए दाएं कोने में आप देखिए परसनलाइज नन और आल आपको दिख रहा है आप आल को क्लिक कर दीजे जैसे ही आप आल बटन बटन दबाते हैं आपका काम हो जाएगा इसके बाद आपको समाचार एजिंस एफ इंडिया पर जितने भी वीडियो डलेंगे वे तुरंत ही आपको मिल जाएंगे इस तरह से आप समाचार एजिंस एफ इंडिया की वेब साइट जो है समाचार एजिंस एफ इंडिया का चैनल इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे और आपको एक के बाद एक जितने भी वीडियो अपलोड होंगे सारे कि सारे वीडियो आपको मिलना चालू हो जाएंगे इस तरह से आप जरूरी जानकारियां जरूरी खबरों जरूरी आप अन्य चीजों से वंचित नई रह पाएंगे समचार एजिंसी आफ इंडिया का यूटूब चैनल आप सबस्क्राइब करें और पल पल की जानकारियां आ आपको लगातार मिलती रहेंगी इस तरह आप कर सकते हैं से सबस्क्राइब नमस्कार